सो गाइस, अगर आप लोग गूगल फाइल्स को यूज़ कर रहे हैं और अगर आपने जो आपको सेफ फोल्डर मिलता है, अगर आप लोग उसका पासवर्ड वगैरह भूल चुके हैं और अगर आपको उसका पासवर्ड को रिकवर करना हो, अगर उसे रीसेट करना हो, तो कैसे आप लोग ये सब सेटअप करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। अगर बात करें यहाँ पे रिकवरी की या फिर रीसेट करने की पासवर्ड भूलने के बाद, तो आपको पता है कि यार आ, इसमें काफ़ी ज़्यादा लंबा प्रोसेस होता है, बट यहाँ पे आपको ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जब अगर आप लोग सेफ फोल्डर का अगर पासवर्ड वगैरह भूल जाते हैं तो सिंपल आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करना है। सेटिंग्स ओपन करने के बाद जो है आपको क्लिक करना होगा ऐप्स पे। ऐप्स पे क्लिक करने के बाद सिंपल आपको यहाँ पे सर्च कर देना होगा फाइल्स, आपका गूगल फाइल्स यहाँ पे आ जाएगा। सिंपल आपको इस पर क्लिक करना है। देन आपको इसके स्टोरेज पे क्लिक करके सिंपल आपको इसका एक बार डाटा क्लीन कर देना है। डाटा क्लीन करने में काफ़ी लोग ये बोलेंगे कि जो हमारा फ़ोटोज़ है, वीडियो, म्यूज़िक, ऑडियो है वो तो डिलीट नहीं होगा। देखिए वो सब सेफ रहता है, वो डिलीट नहीं होता है। सिंपल आपको उसका डाटा क्लीन कर देना है। तो डाटा क्लीन करने के बाद आपका गूगल फाइल फिर से ओपन होगा और आप लोग जो है फिर से अपना पासवर्ड सेटअप कर सकते हैं सेफ फोल्डर में, ठीक है। क्योंकि सिर्फ आपको यही ऑप्शन करना है, ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। क्योंकि अगर हम यहाँ पे अपना सेफ फोल्डर ओपन भी करते हैं, अगर हम यहाँ पे अपना पासवर्ड भी डालते हैं, भूला हुआ पासवर्ड यहाँ पे रॉन्ग भी आ रहा है, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि कहीं पर भी ऐसा ऑप्शन नहीं मिलता कि फॉरगेट करे पासवर्ड को, रिकवर करे, कहीं पर भी ऐसा ऑप्शन नहीं मिलता। तो यहाँ से तो हम कुछ भी सेटअप नहीं कर सकते। सिंपल आपको करना होगा गूगल फाइल को लॉन्ग प्रेस, ऐप इन्फो पे क्लिक करना है इसके, देन आपको इसके स्टोरेज स्टोरेज पे जाके सिंपल आपको इसका डाटा क्लीन कर देना है। डाटा क्लीन करने के बाद आपका पासवर्ड रीसेट हो जाएगा और आप अपना फिर से ध्यानपूर्वक पासवर्ड डाल सकते हैं, ठीक है। सो आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.